नारण जैनती के इस विशेश उत्सों के निमित्य आप सबको बहुत बहुत शिपकामना और जितना वर्णन हुआ तो मैं यह मानता हूं कि भगवान नारद की जो बुद्धी और जो है वो किवल पत्रकारों को नहीं सबको चाहिए ताकि सुनने और पढ़ने वाले लोग भी तो वैसे चाहिए ना नहीं तो फिर एक तरफा होने से उपयोगी नहीं होगा इसलिए सब भगवान हमको सबको ऐसी बुद्धी दे शुद्ध सात्विक और यही मैं प्रार्थना करता हूं और आज हमारे बीच में उपस्तित देश के वरिष्ट पत्रकार हर्श्वर्दन जी हमारे मित्र भी है और विश्व समवात के इंद्र के सभी पदादिकारी और विशेशकर आज यहां जिनको सम्मानित किया गया श्री राजेश जी, किंजल और डिजिटल से चिंतन भाई, फिर हरशेल जी और विवेक जी और अनिल जी तो आप सबको बहुत बहुत बढ़ाई और कई तो अनिल जी तो बहुत वरिष्ट है तो सबको बहुत सारी शुबकामना है कि आप अपना कारिय और तेजी से और अच्छे से करते रहे और इसे एक समाजिक कारिय समझ कर लगातार आगे करते रहे और इसी के लिए आपको इश्वर शक्ति भी प्रदान करें बहुत सारे पत्रगार जगत के भी लोग यहां उपस्तित है तो उन सब को भी बहुत सारी शुब कामदा है वैसे हम सब के जीवन का मीडिया जो है एक हिस्सा बना हुआ है सब्सक्राइब बहुत सारी चीज़ आ गई है और देखते देखते जो मीडिया के हम दो साइड होते थे एक पत्रकार की साइड और एक हमारी साइड जो हम लोग देखते थे अब मुझे रखता है सोशल मीडिया के जमाने में दो साइड नहीं रही हैं मतलब सारा मिल गया है सारे ही लोग पत्रकार बन गए और अपने ओपिनियन देते रहते हैं कि और जितनी जिम्मेदारी से कमसे कम कोई नीती नियम तो बने हुए है काणून भी बना हुआ है जो भी अजय हो से यह जो भी विधिवत पत्रकार बनता है उसके लिए परंतु जब यह नवह पत्रकार यह हैं सोशल मिडिया में उनके लिए आज तक तो ज्यादा कोई कानू वो अपनी सामाजिक या मोरेल रिस्पॉंसिबिलिटी हमारी जो नईतिक जिम्मेदारी है उसी के आधार पर यह अपेक्षा की गई है और मुझे लगता है कि उसमें भी एक विवीत प्रकार का स्वरूप ध्यान में आ रहा है और इसलिए कुल मिला कर यह केवल अप पत्रगारों तक का विशे नहीं रहा क्योंकि पत्रगार क्या लिखते हैं उसके एक्षन रियक्षन में बाकी लोग भी लिखते रहते हैं और वहां क्या लिखा जा रहा है आजकल सभी मिडिया उसमें उसको रोज देखते हैं मदल सुबह की मीठिंग होती है या जो भी पत्रकार है वो देखते रहे देखंधे क्या ट्रेंड होगया क्या ट्विटर में आ गया किसने क्या लिक दिया और उसकी आधार पर अपनी नूज को बनातेov sembla करतेये सुबह के ट्रेंडिंग हो रहां उस पर टिवी में डिबेट क चुरू कर देते हैं तो यह एक बहु आयामी हो गया है और इसलिए इसकी इस बात को केवल पत्रकारों को समझने से बात अभी बनेगी नहीं तो मुझे लगता है कि इसका दाइरा अब एक पूरा सामाज का दाइरा इसका हो गया है और भारत के अगर आकड़े देखेंगे तो मुझे लगता है कि हमने बहुत बड़े-बड़े देशों को पीछे छोड़ दिया है इंटरनेट का सबसे ज़्यादा उपवयोग हमारे देश में हो रहा है फिर चीन में थोड़ा हो रहा है हमारे बराबरी का लेकिन वहां वो मुक्तता नहीं है फिर हमारे यहां अगर कोई भी जितने भी social media handles है उन सब में अगर man-averse या human-averse को हम गिनेंगे तो वो भी बहुत जादा है और जितना content लिखा जा रहा है मतलब लिखित में, text में, audio और visual और जितने लोग देख रहे हैं या सुन रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो ये सारे numbers अभी numbers बोलने की मुझे जरूरत नहीं हैं आजकल सब available हैं आपके लिए भी उपलब्द हैं तो वो numbers में हम बहुत, महला हम के बहुत चांद पर पहुँचे वगरे नहीं हम इसमें भी बहुत आगे निकल गए है बहुत आगे निकल गए है और महला कई लोगों के जीवन में तो ऐसा हुआ है कि महला सुबह उटते ही पहला ध्यान उनका जाता है कि क्या आया है कि इसने क्या भेजा और वाट्सब और वाट्सब या जो भी और भी नए नै अभी तंत्र आये है तो अभी ये मेश्या मीडिया तक तो हो गया अब मैं इसको प्राइवेट मीडिया कहता हूं कि मैं मुझे सोच रहा था मैं इसको नाम क्या दूमें मुझे लगा यह प्राइवेट मिडिया है कि हर एक वेक्ति अपने ग्रूप बनाते हैं और अपना प्राइवेट मिडिया उसमें चलता है अपने प्राइवेट ली उसमें अपने हमपने ग्रूप में क्या-क्या समाचा वह बेजते हैं और उसको बोलते हैं और वह ग्रूप बाद में इतने बड़े हो जाते कि वह प्राइवेट वैसे रहता नहीं फिर भी उसका प्राइवेट सवरूप रहता है कि तो यह यह भी बहुत बड़ा तंत्र है मलब करोडो ग्रूप से वाटसप के और जिसमें धेर सारी मलब जानकरियां जिसकी डाटा की अगर वैल्यू में काउंट करेंगे तो बहुत बड़ी है और इस सारे इंडस्ट्री का मिलाकर अगर आर्थिक दुरुष्ट्री से देखेंगे तो ये बहुत बड़ी दुनिया ब लगातार आती जा रही है और न्यूज जो है हर जगा से न्यूज लेना और हर जगा के लिए किवल पॉलिटिकल न्यूज तक बहुत सिमित नहीं है तो एक बहुत बड़ा तंत्रव देश का बना है और जो हमारे सोच को बनाता है और हमारे सोच को बनाते बनाते किवल उसमें भी प्रामाणिकता से वह सोच नहीं बनाई जा रही है उसमें भी बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स आ चुके हैं बड़ा-बड़ा तंत्र आ चुका है जो हमारी सोच को हमारी सोच को नियंत्रित करने के प्रयास भी करते हैं बड़े बड़े लोग तंत्र पर भी प्रभाव डालने के प्रयास भी किये जा रहे हैं पिछले चुनाओं में अमेरिका में अमेरिका रशिया के जगडे में हम ने देखा कि किस तरीके से वहां के चुनाओं को प्रभावित करने की बात कही गए है हमारे देश में भी इस तर कि ऐसे वातावरण आसकल उसको अल्गोरिदम बड़ा एक टेक्निकल मतलब ऐसा एक शब्द आया है वो कुछ नहीं टेक्निकल मतलब ऐसा एक वातावरण तयार करो कि आपको वह बात सच लगने लगए जो है नहीं मतलब इमैजनरी सच तो यह बहुत बड़ा एक प्रयास लगातार चल रहा है और मुझे लगा कि पहले लोग कहते थे कि शायद सोशल मीडिया के जमाने में जो इलेक्ट्रोनिक या प्रिंट मीडिया है उसका ज्यादा महत्वा नहीं रहेगा लेकिन अभी जितना अध्यन कर रहे हैं और जितनी बात समझ में आ रही है अभी भी लोग किसने कितनी भी बाते कहीं फिर भी चेक करते हैं कि किसी में मीडिया ने ये बात कही है क्या अगर कही है तो वह सच होगी अगर उन्हें नहीं कुछ नहीं आ रहे हैं नहीं में में मीडिया में कुछ नह से बने हुए जो पत्र मिडिया होसे से वो अगर कोई बात को कह रहे है या लिख रहे है तो उस बात को ज्यादा समझा जाता है और बहुत ज्यादा हो गया तो फिर सरकारी दुरदर्शन पर अगर नहीं आ रहा है तो बोलते फिर भी इसमें कुछ न कुछ तो प्रापलेम जो सभी प्रकार के मिडिया के जो विधिवत पत्रकारिता के लोग है चाहे वो डिजिटल के हो रेडियो के हो टीवी के हो उनकी जिम्मेजारी और ज्यादा बढ़ जाती है तो जहां अब आप अकेले नहीं कह रहे हैं आपके दोस्त, मिज्द, मिज्द, मिडिया उस वाले नहीं कह रहे हैं अब करोड़ों लोग जब कह रहे हैं उसमें सही बात को सही दबाव में ना आते हुए सही बात को देना और गलत बाते तो उसको नहीं देना और बड़ी हिम्मत के साथ ये काम करना ये मुझे लगता आज के समय में बहुत ज़दा आवश्यक है ताकि कहीं से कितनी भी जूटी खबरे या ब्रहमित करने वाली बाते गड़ी जाएं और बनाई जाएं उसमें भी एक सही बात जानने का एक स्थान बना रहें और लोग उसको जान सकें अभी पूरे इस तरीके के इसमें ये बात भी हम लोगों को समझना बहुत आवश्यक है कि नई प्रकार की एक व्यवस्था भी बनी है महलोग कई सारे अभी आज दुनिया में ये बात समझ में आ रही है कि किसी बात को अगर आपको आगे पहुंचाना है तो उस पहुंचाने के लिए एक पूरा सरकल बनाया जाता है हमारे देश में कुछ दिनों में हमने अनुभो किया पहले क्या आपने एक बात कहे दी आपने एक रिपोर्ट बना दी एक रिपोर्ट पर किसी ने एक निउस बना दी किसी निउस पर किसी ने आर्टिकल लिग दिया फिर उस आर्ट को तो यह एक जो पूरा सिस्टिम काम करता है इससे जूट को या जो बात अस्तित्व भे नहीं है उसको समाज मस्तिष्ट पर स्थापित करने का प्रहास भी किया जा रहा है और इसके लिए बहुत बड़े-बड़े अभियान चलाए जाते हैं इन अभियानों को भी एक्स्पोज करने का काम और दाइत्व बड़ी जिम्मेदारी आज के हमारे सब मिडिया बंदों से अपेक्षित है यह कि बड़े-बड़े अभियान आते हैं कभी लगता है कि पूरे खाए स्वाईन खाए स्वाईन गए सुथू और फिर गत्हीं सारे लोगों को मार दिया गया आधा हैं मतलब और पता नहिता वह कभ गाःब हो जाता है तो कभी बताए कि कोलेस्टरॉल जो है वह आप नहीं लेंगे आपको आप घी लेंगे तो आपको थो आपको बढ़ ज दुनिया जैसे बस डुबने वाली है बस समुद्र का लेयर बढ़ेगा गुजरात के पास भी चार फीट बढ़ जाएगा और पता नहीं क्या हो जाएगा बनलब यह बातों को जो एक्जागरेट करके बताने के और उसके आधार पर बहुत सरी दुनिया में ऐसी बाते चलती एक जब भारत को आगे बढ़ना है तो जिम्मेदारी के साथ सच को समझना सत्य के लिए प्रयास करना सथ्टे के लिए निरंदर प्रयास करना किसी भी हद तक जाना और उन बातों को उस सच्चाई को लोगों के सामने लाना मुझे लगता ये एक सामाजी करतब भी है और इ नियाकारिया है आज ऐसे जीवन के हर ख्षेत्र में इसलिए ऐसे समय में जो आज उलेख हो रहा था कि बगवान देवस्ट्रिसी नारज जी का तो ये आज के समय में उस नहितिक्ता की बहुत ज्यादा आवशकता है मलग कोई भी काम अगर कोई भी काम उस नहितिक्ता से नहितिक भाव से नहीं होता है तो उसका उसका प्रभाव जो है वो गलत दिशा में जाना ही तए है और इसलिए एक जमाने में ये भी बात चली कि अगर आपको मॉडर्न होना है तो आपको ये आप ये वैलियूज वगर जो है आपको आगे बढ़ना है आपको प्रगति करने अपने जीवन में सफल होना है तो यह पुराने जो समस्कार के वैल्यूज वगरे होते हैं और यह नहीं करना उसको दोग यह नहीं करना यह सब छोड़ना पड़ेगा तब आप आगे जा सकते हैं कि ऐसी कुछ वैल्यूज भी दुनिया में प्रसारित की गई स्थापित करने के प्रयास किये गए और कई लोग उस रास्ते पर चले भी गए जिसका परिणाम हमारे जीवन के हर ख्षेत्र में कई लोग ऐसा करते हुए हमें दिखते हैं बताते हुए भी दिखते हैं और इसलिए ज्यादा नहितिक्ता पाप पुण्य या ज्यादा सही गलत का ज्यादा दिमाग रखोगे तो फिर प्रागे नहीं बढ़ पाऊगे ऐसे बहुमुल्य वचन भी बताने वाले और समझाने वाले हर प्रकार के ख्षेत्र में लोग भी तैयार हुए हैं ये पूरे दुनिया में खासकर हमारे जो विकसीत विकसीत कहते हैं उन देशों से ये आवाजे बहुत सरी आई और उन्होंने जीवन के हर ख्षेत्र को धर्म से दूर करने का प्रयास किया और इसलिए फिर जहां धर्मक की बात आएगी जहां जीवन मुल्य की बात आएगी उस बात को हसी में उड़ा देना उस बात का मजाग बढ़ा देना ये बाती भी बहुत चली लेकिन होता है न कि काल जो होता है वो अपना समय के साथ बदलता भी है आज दुनिया में इन मुल्यों के साथ समझोता करने के कारण कई देश शायद बहुत आर्थिक दुष्टी से समरुद्यत हुए लेकिन उनके सामने इन मुल्यों के अभाव में बहुत सारे संकट उनके सामने भी आये हैं और उन्होंने दुनिया के सामने खड़े भी कर दि काम है और इसलिए यह हर प्रोफेशन में और वो पत्रगारिता का हो तो पत्रगारिता का निर्पेक्ष्य हो सकता है कि वो किसी के पक्ष में नहीं जाएगा लेकिन वो धर्म से निर्पेक्ष्य कैसे रह सकता है धर्म मतलब सत्य है तो उसके निर्पेक्ष्य कैसे रह सकता है कि ऐसे प्रतिकों की स्थापना अपने जीवन के हर ख्षेत्र में आवश्य करें कि जो हमें वह रास्ता दिखा सकें कि और इसलिए पत्रगारिदा के ख्षेत्र में नारत देवश्री नारत का स्थान वैसा ही है उस प्रतिक के रूप में है अगर में डॉक्टर है और धन्वंतरी को अगर नहीं पूछता है तो फिर नहीतिक्ता का अभाव हो गई और नहीतिक्ता के अभाव में फिर वो चरक की सपत नहीं लेता है और इपोक्राट की लेता है और फिर वो बोलते कि वो धर्म से दूर जाएगा तो फिर उसमें बहुत सारे आज जो हम लोग संकट देखते वो दिखेंगे और जो धर्म के पास चला जाता है वो नहीतिक मुल्यों के साथ अपने जीवन के किसी क्षित्र में भी कार्व करता है कि आज मुझे लगता है कि हमारे देश के लिए यह जो जानने का सच जानने का सही जानने का जो बहुत बड़ा माध्यम है उसमें भी इस सत्य की और इस नईतिक आदर्श की आवशक्ता है और शायद उस जो पुराणों की कथा है उसमें शायद कम आवशक्ता होगी लेकिन उसमें नारत जी की उपस्तिती बहुत जादा है मुझे लगता है आज के समय में उसकी सभसे ज़ादा आवश्यक्ता है और उनकी उपस्तिति सभसे कम है और इसलिए मुझे लगता है कि विश्वे सम मुल्य के साथ समस्त समाज में और विशेशकर पत्रगारिदा के एक्षेत्र में जर्नलिजम के एक्षेत्र में उन मुल्यों की स्थापना के उद्देश्ट से ये कारिय प्रारंब किया गया है जो की आज सबसे ज़्यदा प्रासंगिक है और इसलिए कहते हैं कि आपको आपकी स्मूर्तिया सही होनी चाहिए कि कि जब आपको दबाव आता है तो आपको याद क्या आएगा जब आदमी संकट में पढ़ता है विपरित परिस्तिति में पढ़ता है दबाव में आ जाता है तो उसको मतलब सर घुमने लगता है और पुरानी पुरानी बाते याद आती है मतलब उसकी दुबिदा का उत्तर और वो खोजने लगता है, तो भविष्य का तब कुछ दिखता नहीं है, वो भूतकाल में अपने भविष्य को खोजता है, तो भविष्य के अपने अनुभों को खंगालना शुरू करता है कि क्या किया जाएं, अगर भूतकाल में उसके पास वही स्मृतियां होगी, वही कथ और जिसके पास वो स्मृतिया होगी कि ऐसे ऐसे पत्रकार अपने जीवन में जिनोंने पूरी नहीतिकता के साथ अपने जीवन को बिताया, किसी के आगे जुके नहीं, सत्ते के साथ कभी समझोता नहीं किया, ऐसे लोगों के आदर्श की कहानिया, ऐसे जीवन की कहानिया उसक आई अच्छे अनुभो अच्छी बाते जो सीदे-सीदे काम की बाते और बोलो यह क्यों बोलता हो escrita काम इसका यह वात बहुत महद्सकी है इसलिए आजकल प्रमिंग की है कि रोज कुछ अच्छी नइती आच्छी कर अच्छी खबर सुनाथे बाता जी एक पूम अब आप भी भी जादा तर अगर खराब निज आ गई बैड न्यूस है तो वह देते हैं यह टीवी ब्रेगिंग निउस में बैड निज फूर गया कुछ तो होता है कि अभी यच नी जब ये देखता हूं तो मुझे सुकूण होता है कि तो पूजे कई लोग उच तो इसे कैसे बोल है उसका एसा हैं अगर कोई जो कौमन हो जाता है वो तो नीउस ने बन सकती ना इसका मतलव अभी इखराब चीज इतनी कॉमर्स नहीं है और इसले उसमें संसनी है । इसले वह न्यूस बन रही है इसका मतलब देश अभी भी जयादातर बाते अच्छी हो रही है देश में तो मुझे तुरा सुकून मिलता है जिस दिन ज्यादा ही खराब हो जाएगा सारा और कोई अच्छा किसे ने कर दिया वो फ्रंट पेज पर बंद रही है कि नहीं आज एक अदमी ने सच बोला फ्रंट पेज न्यूज है तो इसका मतलब तो मुझे बहुत दुख होगा कि भई इसका मतलब तो सारे जूट बोल र गया समाज का बहुत ही जादा नीचे चला गया कि कि वही कौमन हो गया है तो शायद मेरा दृष्टिकोन आप सामत नहीं होंगे लेकि मेरा सोचने का तरीका मुझे लगा आपसे शेयर करना चाहिए तो मैं जो कह रहा था कि आज उस बात के लिए एक देखिए पत्रकारिता के जीवन में हमने देखा कि जितने भी हमारे स्वाधीन्ता के नेता थे हैं आप स्वातेंतरे वीर सावरकर लीजिये, महातमा गांधी लीजिये, आप नेता जी लीजिए, मिलोकमान न तिलक लीजिये, ऐँवन संगय के संस्ताभक, डॉक्टर घडिकेवार जी उन्होंने भी पेपर चलाया था मतलब उन दिनों जब कोई सुविधाय नहीं थी बिलकुल मतलब आज की सारी फटा-फट वाटसप पे भेज दिया डिजिटल में देख लिया विलकुल वैसा कुछ नहीं था आप जानते हैं सब उस जमाने में इतने बड़े स्वाधिनता अंदोलन के ल करोड़ों में नहीं होंगे लेकिन उसकी आवाज में इतना दम था कि एक आदमी पेपर पढ़ता था समाचार वो हजारों लोगों तक वो समाचार पहुंचाता था इतना दम था उसमें इतनी नैतिक बल था और इतनी सत्यता थी इतनी देश प्रेम था मतलब सारे सद्गु उसकी आवाज पूरे देश में गुंचती थी कि स्वाधीनता मेरा जन्मसिद्ध अधिका रहे है तो यह जो ताकद अपने स्वाधीनता अंदोलन में पत्रकारिता ने दिखाई हम लोग देख सकते हैं अपने देश में जब कटोगटी आपातकाल लगा तो सारे मिडिया पर बहुत सारे बंदन आये थे तो कुछ पत्रकार ऐसे भी थे कि जिनोंने पूरी तरह सरेंडर कर दिया ब्रिटिश जमाने भी थे कुछ पेपर जिनोंने बस वही उनी की बात बोलते थे सहाब की बात यह पुरानी प्रणुती है उस समय भी थी जा अंग्रेजों के जमाने मे कुछ पेपर थे देशी थे लेकिन वह सहाब की बात बोलते थे और बाद में अभी कटोगटी के समय आपातकाल के समय बहुत सरे लोगों को यह संकट आया लेहिन उसमें भी पत्रकारों ने अपनी नयतिक ताका दिखाया मुल लिया इवन गोयन का जी इंडियन एक्स्प्र कितना मतलब दबाव था परन्तु उन्होंने आवाज उठाई और जिसके कारण हमारे आसपास के देशों में जब ऐसे आपातकाल लगे तो पता नहीं कि वह 25-25 साल रहे गए हमारे देश में समाज खड़ा हुआ सब लोग खड़े हुए उसके कारण 19 महें से ज्यादा वह चल नहीं पाई है और हम फिर से लोग तंत्र में आ गए हैं तो मुझे लगता है कि राम जनव हुमी का अंदुलन बहुत सारे लोग थे कि जो विडिया में बहुत गलत बाते प्रस्तापीत कर रहे थे हैं कुछ लोग ने लिखा कि नैशनल शेम टाइटल था जिस दिन आयो मुझे लगता है कि वो अपनी इस बात पर अडे रहे अडे रहे अडे रहे अडे रहे आज मुझे लगता है कि जब बाईस जन्वरी को अजुद्या में कारिक्रम हो रहा था तो देशी कोई भी मिडिया ऐसा नहीं था कि जिसने इसके बारे में सब सकारात्मक बात नहीं हो तो मुझे लगता कि जो सच बात कभी माइनóriaटी में लग़ती हो लेकिंट सबसे प्रभावी काल के प्रभाव достiव वही बने कि इसके लिए वैसे लोग पत्रकार भी चाहिए और वैसा समाज भी चाहिए और मुझे लगता है कि यह बात आज के समय बहुत महुत पूर्ण है जब हमारा देश आगे बढ़ रहा है बहुत सारी बाते सकारात्मक रूप से आ रही है और लेकिन ये बात भी हो रही है कि अभी आजकल चुनाव वगरे चल रहा है तो बहुत सारे लोग कुछ भी बोलते हैं कुछ भी टेक्नोलाजी का उपयोग करक जूटे मूटे वीडियोज भी चलाते हैं और कई बाते उल्टी सिती बोलते हैं अब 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 ये बात कई पत्रगार हमें बोलते हैं कि अब क्या करें उन्होंने बोला है उन्होंने कहा है तो हमें दिखाना पड़ेगा हमें चापना पड़ेगा बहुत कुछ भी बोलेग तो मुझे लगता है कि ये अगर कोई पत्रकार कहे किने किसी ने कहा है इसलिए हमें दिखाना पड़ेगा क्योंकि वो जूटे सरासर जूटे फिर भी बोलना पड़ेगा तो मुझे लगता है कि वो उनकी स्वेम की without comment अगर वो करते हैं तो वो भी नहितिकता के अनुकुल नह एप और इसलिए इस बात को ध्यान बिलद चुनाओं के अभी चुनाओं अभी चल जाएगा बाद में देखेंगे नहीं चुनाओं सबसे महत्तफुल्ण उस समय सबसे ज़्यादा नेतिकता की दुरूरत है उस समय सबसे ज्यादा सत्य दिखाने की जरूरत है ताकि लोगों के चैन में कहीं कोई गलती न हो जाए उस समय सबसे ज़र जिम्मेदारी है उस समय आप चुनावे इसलिए गहर जिम्मेदार वर्तन नहीं कर सकते हैं और मुझे लगता है कि आने वाले समय में जैसे कोड़ अप कंड़क्ट सबके लिए लग रहा है कहीं न कई मिडिया में भी चुनाव के लिए कोई नो कोई तो आप जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी आपको कि आप सच क्या दिखा रहे और क्या नहीं दिखा रहे तो मुझे ल मुझे लगता कि कहना जरूरी है उनके जीवन का सबसे महतोपूर्ण बात था कि ग्राउंड रिपोर्टिंग मतलब संपर का खुद करना खुद जाना हर जगा ब्रहमन करना कोई भी चीज को स्वयम प्रत्यक्ष जाकर देखना समझना उसके बाद रिपोर्ट करना है तो आ आज के समय में भी वह प्रत्यक्ष संपर्क ग्राउंड रिपोर्टिंग और मेहनत परिश्रम इसका कोई भी तोड या परियाय नहीं होना चाहिए और जो भी सत्य होगा उसके आधार पर ही विशलेशकों को विशलेशन करना चाहिए आज हमें उस प्रकार के नैतिक मुल्य की आवशक्ता है एक पुर्शार्थ की आवशक्ता है और भारतिय जीवन मुल्यों की पत्रकारिता में भी आज उतनी ही आवशक्ता है जितनी पहले थी आज भी है और आगे भी रहेगी और इसलिए उन मुल्यों के साथ कोई समझे होता नहीं कि जा सकते हैं पत्रकारिता न पत्रकारीता में भी उतनी है जैसी कि जीवन के किसी और क्षेत्र में हैं इन बातों का मुझे लगता है कि बहुत महत्वख है और आज हमने जिन लोगों का आज सम्मान किया उन लोगों ने अपने जीवन में अभी तक इनी बातों का आगरे रखा है आगे भी वह इनी बातों के साथ आगे बढ़ेंगे और अपने साथियों को भी इसके लिए प्रदित करेंगे यहीं इश्वर से प्रार्थना नमस्तुर्ट